पूर्वी beauty and fashion में आपका स्वागत है मैं हूं उत्पल चौधरी आज हम बात करेंगे चेहरे का glow बढ़ाने के लिए लगाएं रागी का face pack दाग धबों और मुहासों से भी मिलेगा छुट करा कैसे मैं आपको बता रहा हूं तो वीडियो सुरू करने से पहले आपसे बोलना च करें फेमिली फ्रेंड के साथ शेयर भी करें तो आई शुरू करते हैं आज का वीडियो रागी सिहत के लियास से बहुत फाइदेबंध होती है रागी में प्रचुर मात्रा में कैल्सियम बिटाविन फाइबर कार्भो हाइडरेट पॉर्टीन एंटी ऑक्सिदेंट होता है यह सभी पोशक्तत्त सर्दियों में शरीर गरम रखते हैं शर्दियों में रागी का सेवन करने से बिमारियों को दूर रखने में मदद मिलती है रागी जितना सेहत के लिए अच्छा होता है उतना ही हमारी स्किन के लिए भी रागी के पूशक तक तो सर्दियों में होने वाले इस्किन की परिशानियों को ठीक करते हैं इसकिन की खुप्सूर्ति को बढ़ाने के लिए रागी का फिस स्पेक हिस्तेमाल किया जा सकता है रागी में बितामिन ए बितामिन सी आयरेन पाया जाता है जो तुच्छा को फेस पेक बनाने का तरीका और एसके फाइदे। रागी का फेस पेक बनाने के कुले समगरी आपको क्या चाहिए। आप नोट कर लें। रागी का दिज, दो चमच, दई एक बड़ाचमच नीबु का रस एक चमच sa pattern एक चमच रागी का फेस बनाने का तरीका आपको बता रहा हूं, इस फेस्ट पैक को बनाने के लिए सबसे पहले रागी के बीजों को हलका सा भून ले, भूने हुए रागी के बीजों को ग्राइंडर में हलका मोटा पीश कर पाउडर बना ले, इसके बाद एक बड़ा बाउल ले और इसमें दही को फेटे हुए दही में रागी का पेशा हुआ पाउडर और नीवू का रस मिलाएं जब पेश्ट थोड़ा गाला हो जाए तो इसमें सहद मिलाएं अगर आपको फेस पैक ज्यादा गाला लगता है तो इसमें आप गुलाब जल मिला सकते हैं कि फेस पैक तैयार होने पर यह होँए और इसे यह पर अप्लाई करें फिस पैक को लगबां पंदे से बीस मिनट तक सूखने जब आपके यह होँए हुए अपको वह पता देता हूँ रागी तुचा पर exfoliate के रूप में काम करता है, dead skin को हटाता है और छिद्रों को कोलने में मदद करता है, इसके बज़े से pimples और एकनीकी समस्या से छुटकरा मिलता है रागी में बिटामिन C होता है, जो dead skin cells को हटाने में मदद करता है, जो चेरे को glowing बनाता है, साथी बिटामिन C होने की बज़े से रागी तुचा के texture को इंप्रूब करने में मदद करता है रागी का face pack तुचा में collagen production को बढ़ाता है, इसकी बज़े से जुरिया और जायों के समस्या भी कम होती है तो यह था हमारा आज का वीडियो, आपको कैसा लगा, कमेंट करके जुरूब बताएं, धन्यवाद